आज हम story of English chapter 7 global English की paraphrasing एंड Summary देखेंगे। ओके, Global English में ग्लोबल का जो अर्थ होता है वह व्यापक रूप से वर्ल्ड लेवल पे हर जगह वर्ल्ड के कोने कोने में। तो English लैंग्वेज को जो, जो आज इम्पोर्टेंस है उसको बिल्कुल डिनाई नहीं किया जा सकता। और English लैंग्वेज के डेवलपमेंट में बहुत चीज़ें जो हैं वह हेल्पफुल रही, जिसमें बोरोइंग वर्ड्स बहुत हेल्पफुल रहा। दूसरे से वर्ड्स को बोरो ले लेना, बोरो कर लेना, दूसरे लैंग्वेज से अपना लेना। और दूसरा जो था वो कोलोनाइजेशन। ब्रिटिश ने जहाँ जहाँ कॉलोनी अपनी एस्टैब्लिश की वहां से भी उसने वर्ड्स को लिया, अब प्लस अपने वर्ड्स को, अपने कल्चर को, अपने लैंग्वेज को वहां जोड़ा। ओके, तो ये जो दोनों चीजें हैं वो इसके डेवलपमेंट में काफी हेल्पफुल रही। वैसे ये Story of English में हम शुरू से English के स्टोरी को देख रहे हैं, English कैसे डेवलप कर रही है विभिन्न विभिन्न जो है वो समय काल में। ओके, शुरू में हमने देखा जब English वजूद में नहीं था तो पहले जो लोग थे कैसे Celtic, Gaelic, Roman, Latin, Scandinavian, French influence, ऐसे काफ़ी इन्फ्लुएंसेज आए। लेकिन ओल्ड English में जो एंग्लो सैक्सन, जिसमें तीन जो जाति थी, एंगल, सैक्सन्स एंड ज्यूट्स, ये चार डायलेक्ट का इस्तेमाल करते थे, जबकि मिडिल English में यह पांच डायलेक्ट हो चुके थे। और धीरे धीरे English के डेवलपमेंट में काफ़ी जो दूसरे डायलेक्ट, दूसरे स्पीच, दूसरे लैंग्वेज से उसने बोरो करना शुरू किया। ओके, तो यहाँ पे English लैंग्वेज जो है एंग्लो सैक्सन के स्पीच से कैसे एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज बनी। स्टैंडर्ड कहने का यहाँ पे अर्थ ये हुआ कि लैंग्वेज का एक ऐसा पैमाना जो जो बोलने में या लिखने में बिल्कुल करेक्टली हो, यानी करेक्ट हो, तो वह स्टैंडर्ड जिसको हर कोई फॉलो करेगा वह स्टैंडर्ड हुआ। तो स्टैंडर्ड लैंग्वेज बनने में कैसे उसने जो है अपना सफ़र तय किया। क्वींस English जो है, क्वींस English वह English, ब्रिटेन की वह English जो बोलने और लिखने में बिल्कुल ग्रामेटिकल यानी करेक्ट हो, वह क्वीन English है। और जो स्टैंडर्ड ब्रिटिश ब्रिटिश English है उसे रिसिप्ट प्रोनाउंसिएशन भी कहा जाता है। रिसिप्ट प्रोनाउंसिएशन प्रोनाउंसिएशन साउंड से रिलेटेड है, जो अल्फ़ाबेट अल्फ़ाबेट में पूरे 26 जो हैं लेटर्स हैं, और ये 26 लेटर्स जो हैं 44 साउंड क्रिएट करते हैं, जिसमें वॉवेल 5 होते हैं, जबकि वह साउंड ट्वेंटी साउंड क्रिएट करता है, जबकि कॉन्सोनेंट ट्वेंटी वन जो है वो ट्वेंटी फोर साउंड यानी पूरे फोर्टी फोर साउंड होते हैं। वैसे हम जो है मोस्टली हम ब्रिटिश प्रोनाउंसिएशन में रिसीव प्रोनाउंसिएशन को ही फॉलो करते हैं। वैसे आजकल अमेरिकन भी प्लस इंडियन स्टाइल्स भी जो है वह इस्तेमाल हो रहे हैं। ओके, यह स्टैंडर्ड लैंग्वेज होने में इसने जो है काफ़ी दूसरे लैंग्वेज से वर्ड्स को जो है वह बोरो किया, और यह जो बोरो किया या तो व्यापार के जरिए उनके स्पीकर से आ, मिलने में हुई, या जो है आ, या जो है लर्निंग यानी नॉलेज को फैलाने में हुई, या जो नए नए इन्वेजन आक्रमण हुए, चाहे वह आक्रमण शुरू में ब्रिटेन के ऊपर हुआ हो या बाद में ब्रिटेन ने जो कॉलोनी एस्टैब्लिश की वो दूसरे पे किया हो, तो इससे भी जो है लैंग्वेज जो है काफ़ी डेवलप हुआ। सबसे पहले जो वर्ड इसने आ, लिए वह यूरोपियन लैंग्वेज से लिए, क्योंकि यूरोप से शुरू में इसका ज़्यादा आप कहें तो इन्वेजन भी यूरोप से ही शुरू में हुए, जिसकी वजह से यूरोपियन वर्ड्स जो है इसमें फ्रीक्वेंटली जो है वह English लैंग्वेज ने बोरोड किया, जिसमें लैटिन, स्पेनिश, इटालियन, फ्रेंच, इन सारे जो लैंग्वेज से है वर्ड्स लिए, और कुछ वर्ड्स यहाँ पे भी दिए हुए हैं, जैसे लैटिन में एडप्ट, क्राइसिस, एग्जिस्ट, स्पेनिश में एप्रिकोट, बनाना, गिटार, मस्कीटो, इस तरह से वर्ड लिए। और यह जो बोरोइंग हैबिट है, यानी इसकी जो टेंडेंसी थी वर्ड्स को अपना लेने की, इसी ने इसे काफ़ी डेवलप किया, क्योंकि इस लैंग्वेज के अंदर यह टेंडेंसी थी, और यह टेंडेंसी जो है, यह टेंडेंसी इसको जो है डेवलप करने में काफ़ी हेल्प किया। और इसकी वजह से वैसे यह लैंग्वेज जो है इम्प्योर हुआ। इम्प्योर that means कि इसमें दूसरे लैंग्वेज से भी वर्ड्स आए जिससे इसकी प्योरिटी खत्म हुई, लेकिन यह पूरी तरह से ग्लोरियस लैंग्वेज की तरह उभरा। ओके, एटीन्थ सेंचुरी तक जो है ब्रिटेन वो काफ़ी पावरफुल नेशन बन चुका था, और यह भी कहा जाता था कि ब्रिटिश जो शासन में कभी भी सूरज जो है वह आ, कभी भी सूरज उरूज पे ही रहा, उदय ही रहा, कभी सूर्यास्त नहीं हुआ। और उस वक्त जो है ब्रिटेन हर जगह कब्जा किया, चाहे एशिया के पार्ट्स हों, अफ्रीका के पार्ट्स हों, या हम कहें जो है वर्ल्ड लेवल पे उसने आ, और भी काफ़ी जगह पे, ऑस्ट्रेलिया पे, अमेरिका पे, आ, तो यहाँ पे जहाँ जहाँ पे उसने इन्वेजन किए वहाँ पे जो है उसके कल्चर और लैंग्वेज जो है उसने स्थापित की। ओके, English जो है काफ़ी वर्ड्स और फ्रेजेस दूसरे लैंग्वेज से आसानी से लेता रहा जहां भी उसने कॉलोनाइज्ड किया, अधिकार किया। ओके, जिसमें अफ्रीकन वर्ड्स हैं, Turkish, Hindi, Malay words, Persian, Arabic, Tamil, American Indian, ये सारे वर्ड्स को उसने फ्रीक्वेंटली जो है वह अडॉप्ट किया। और इंग्लिश जो है हर डायरेक्शन में वह फलता फूलता रहा और यह जो है एक पूरी तरह से ग्लोबल शेप में, ग्लोबल शेप में बन के यह उभरा। ओके, और इंग्लिश को पूरे जगह फैलने में दो चीज़ें जो हैं वो काफ़ी हेल्पफुल रहीं, उनका प्रभाव काफ़ी रहा, जिसमें एक इंग्लिश की नई वैरायटी जो है वह जन्म ली, जिसमें American English, Australian Australian English, Canadian English, इन इसने यह जो है यह अस्तित्व में आया। और दूसरा न्यू इंग्लिश जहाँ पे मदर टंग इंग्लिश नहीं थी वहाँ पे भी इंग्लिश जो है वह बोली जाने लगी, जिसमें Indian English, नाइजीरियन इंग्लिश यह थे। इनमें जो दो ये मेन जो इफेक्ट्स थे, ये अगर दो इफेक्ट्स आप अपने माइंड में रखेंगे तब भी आप Global English पे अच्छा खासा जो है वह आप लिख सकते हैं कि what is global English. Okay, और Global English में सबसे पहले इंट्रोडक्शन हमने देखा। इंट्रोडक्शन के बाद जो है Global English में जो दो इफेक्ट्स थे, वो दो इफेक्ट्स में पहला जो था वह लैंग्वेज जो है वो नई नेशनल वेराइटीज उसकी आई, जिसमें जिसमें जैसे ब्रिटिश इंग्लिश और उसके बाद अमेरिकन इंग्लिश, कैनेडियन इंग्लिश, ये सारी जो है इंग्लिश। वैसे ब्रिटिश इंग्लिश तो ऑलरेडी था, लेकिन अमेरिकन इंग्लिश और कैनेडियन इंग्लिश ये जो है बाद में ये सब अस्तित्व में आई। और न्यू इंग्लिश भी जो है उसमें भी जहाँ पे मदर टंग नहीं थी इंग्लिश, वहाँ से भी इसने काफ़ी डेवलप किया। New national varieties of English में जब इंग्लिश जो है हर जगह फैलने लगा तो इंग्लिश अमेरिका में भी जो पहले इस्तेमाल किया जाता था वह इंग्लिश काफ़ी सिमिलर था ब्रिटेन से, लेकिन जब अमेरिका फ्री हुआ ब्रिटिश रूल से तो उसने सोचा कि हमारी कुछ खास आइडेंटिटी होनी चाहिए, और उस आइडेंटिटी के लिए उसने उसमें काफ़ी चेंजेस किए, even in pronunciation, in grammar. यहाँ नीचे जो डायग्राम आप देख रहे हैं, ओके, नीचे जो डेटा है उस डेटा में वर्ड्स, Grammar और स्पेलिंग, ये तीन तरह से चेंजेस जो है यहाँ पे दिए गए हैं। ब्रिटिश और अमेरिकन इंग्लिश में तीन changes, words, grammar and spelling. Okay, words में जो चेंजेस हुए, जैसे ग्राउंड फ्लोर सबसे नीचे के फ्लोर को कहते हैं, लेकिन अमेरिका में उसे हम फर्स्ट फ्लोर कहते हैं। रबिश यह हम ब्रिटे, ब्रिटेन में कहते हैं, यानी ब्रिटिश इंग्लिश में कहते हैं, जबकि गार्बेज जो है इसे अमेरिकन इंग्लिश में हम इस्तेमाल करते हैं। पेट्रोल, पेट्रोल ब्रिट, ब्रिटिश इंग्लिश है, जबकि गैस जो है वह अमेरिकन इंग्लिश है। उसी तरह Grammar में भी चेंजेस हुए, जिसमें हैव यू गॉट, गॉट हम अ, अमेरिका में जो है, अ, अमेरिका, अमेरिकन जो होते हैं इसे बोलते हैं have you gotten. Okay, really good, real good. तो यहाँ डिफरेंसेस जो है वह वर्ड्स में, ग्रामर में और स्पेलिंग में, जैसे चेक के स्पेलिंग और डिफेंस का स्पेलिंग, कलर का स्पेलिंग, ये सारी जो स्पेलिंग है इसमें भी काफ़ी तब्दीली है। तो यहाँ से जो है एक distinct form, new variety of English form जो है वह इमर्ज होता है। The emergence of new English, जो दूसरा सबसे बड़ा इफेक्ट था वह, अ, नई इंग्लिश जो है उसका इमरजेंस होना, जिसमें जहाँ पे मदर टंग नहीं थी, Indian English, नाइजीरियन English, यह भी इंग्लिश जो है अमेरिकन इंग्लिश की तरह इसमें भी थोड़े से डिफरेंसेज आए। वैसे इसमें ज़्यादा नहीं आए, लेकिन ब्रिटिश इंग्लिश के यह काफ़ी करीब है, लेकिन फिर भी उसमें कुछ डिफरेंसेज, और वो डिफरेंसेस जो है वो सेंटेंस पैटर्न या वर्ड्स या ग्रामर में है। जैसे Indian English में जो है फैमिली मेंबर बोला जाता है, जबकि a member of the family या जो है ब्रिटिश इंग्लिश में बोला जाता है। Chalk piece, a piece of chalk, money bag को पर्स बोला जाता है ब्रिटिश इंग्लिश में। की बंच, जबकि अ बंच ऑफ की जो होता है यह करेक्टली, अ, राइट वर्ड्स है, लेकिन हम जो इस्तेमाल करते हैं जैसे गो डाउन तो वेयर हाउस, यह ब्रिटिश इंग्लिश है। तो यह जो फॉर्म है यह हम लोगों ने खुद Indian English में यह हमने इस्तेमाल करना शुरू किया। ग्रामर में भी जैसे आई ऑन होना चाहिए तो I am owning two houses, क्योंकि ऑन जो होता है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में होता है। वैसे इसमें और भी एग्जांपल्स दिए हुए हैं, जैसे is knowing, जबकि यह नो होना चाहिए और शी के साथ नोज होना चाहिए। पे अटेंशन ऑन, जबकि टू इस्तेमाल होना चाहिए। तो ये जो चेंजेस Indian English में है यह भी, अ, वेराइटी जो है ब्रिटिश इंग्लिश से थोड़ा सा जो है अलग है, जो इसको डिस्टिंग्विश करता है, बिल्कुल अलग बनाता है। ओके, निस-, अ, निसीम एजिकिल जो एक, अ, इंडियन पोइट हैं, उन्होंने अपने एक पोइट्री जिसका नाम है goodbye party of Miss Pushpa T S, उसमें इस चीज़ को पूरी तरह से सेटराइज किया है, व्यंग उस पर दिया है। और वह व्यंग यह दिया हुआ कि जैसे ये, ये आप अगर पूरा पोएम देखेंगे तो पूरे पो-, पोएम में जो है प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस का इस्तेमाल हुआ है, जबकि जो कुछ वर्ड्स होते हैं, कुछ वर्ब होते हैं, वह, अ, हमेशा मोस्ट ऑफ द टाइम, अ, हम जो उन, उनका इस्तेमाल करते हैं वो सिंपल प्रेजेंट टेंस में, यानी वर्ब 1 या वर्ब 5 के फॉर्म में ही इस्तेमाल होते हैं। जिसमें आप यह पोएम अगर देखेंगे तो इसमें देखेंगे इज डिपार्टिंग, अ, आर मीटिंग, उसके अलावा, अ, ऑल नोइंग, ओके, इसके अलावा आप देखें, अ, Miss Pushpa is smiling and smiling, even she is feeling, uh, is coming from, okay, I am not remembering. तो ये सारे वर्ड्स जो होते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस में इनके, इनका इस्तेमाल होना चाहिए। जैसे आवर सिस्टर डिपार्ट्स फॉर, यहाँ पे इस्तेमाल होना चाहिए। फिर जहाँ पे is knowing है वहाँ पे नो का इस्तेमाल होना चाहिए। तो ये जो है ये डिस्टिंक्शन जो है हम लोगों ने Indian English में इसे अपनाया है या हमने खुद बनाया है। तो आज हमने यहाँ पे देखा कि इंग्लिश कैसे Global English है और Global English में इंग्लिश हर जगह कैसे स्प्रेड होती है, जिसमें दो जो है हम हमने इफेक्ट देखा। पहला इफेक्ट था न्यू वेराइटीज ऑफ इंग्लिश का कैसे इमरजेंस हुआ और न्यू इंग्लिशेज कैसे इमर्ज हुई। ओके, जिसमें एक जो है जिनकी नेटिव नेटिव लैंग्वेज जो है इंग्लिश है, दूसरे में मदर टंग इंग्लिश ना होते हुए भी इंग्लिश डेवलप हुई। और इन सब में दो और चीज़ अगर आप ध्यान में रखेंगे, पहली चीज़ कि इंग्लिश जो है फ्रिक्वेंटली वर्ड्स फ्रेजेस को जो है बोरो किया दूसरे लैंग्वेज से या दूसरे डायलेक्ट से भी, दूसरे स्पीच से भी इसने बोरो किया। और दूसरी जो चीज़ है वह ब्रिटेन जो है जहां भी उसने कॉलोनाइज किया वहां पे उसने अपने छाप को छोड़ा, अपने लैंग्वेज को छोड़ा, अपने कल्चर को छोड़ा, जो आज भी इस्तेमाल होता है। और आज जो है इंग्लिश पूरे वर्ल्ड में बोली जाती है और जो है इसकी इम्पोर्टेंस को जो है नकारा नहीं जा सकता, इग्नोर नहीं किया जा सकता। तो यह चैप्टर जो है यहाँ पे ख़त्म हुआ। अगर आपके पास कुछ क्वेश्चन आपके दिमाग में हो तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें, मैं उसका ज़रूर जवाब दूंगा। अगर कमेंट्स आएंगे, अगर इसमें कुछ सुझाव भी है तो आप अपना सुझाव दे सकते हैं। ओके, अगर आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी बताएं ताकि हम लोग कुछ लाइव क्लासेज भी शुरू करें। Thanks for watching this video.